हाई अब्रिवान गरीमा ही यार और वेल्कम टू मैं चैनल लेटिल गारडन बहुत दिनों से बहुत सारे लोग लोटस अबडेट के लिए कमेंड कर रहे थे और विकॉज उसमें देखने लाए कभी कुछ खास था नहीं तो मैंने लोटस अबडेट नहीं किया है और पहले य मैंने ध्यान भी नहीं दिया तो अब मुझे पता नहीं है कि कौन से लोटस टब में कौन सा लोटस है और अभी तो यह बढ़ रहे हैं तो जब तक अब यह खिलेंगे नहीं मैं आपको बता भी नहीं सकती कि कौन सा लोटस है क्योंकि सब मिक्स हो चुके हैं कुछ टब का और उसके बाद बाकी टब फिर से मिक्स हो गए तो अब मुझे एक्जैकली वाकई में नहीं पता है कि कौन सा टब कौन सा टब है लेकिन मेरे ख्याल से यह यह तो यह रैट फिलीप है और मुझे लगता है कि यह जिन से है इन दोनों का मुझे कुछ-कुछ थोड़ा सा लग रहा है बाकी सब का मुझे नहीं पता है पर इसके अलावा भी मेरे पास उस तरफ और टब्स थे मैं आपको लेके चलती हूं पर सी यह टब्स मेरे पास और थे यह ग्रीन एपल है मुझे पता ही क्योंकि मैंने इसे एक्जैकली वहीं लगाया जहां से इसे निकाला था और वाला जो दिख रहा है वाला बुद्धा सीट है और यह यह नहीं पता कौन सा है यह वाले में लिटल रेन है यहां पर यह वाला एक्जैकली कौन सा है मुझे याद नहीं आ रहा है और काफी दिनों से रखने के कारण यह लेखिए कितना लंबा रणर इसमें फॉर्म हो गय है तो यह वाला पूरा खतम हो जाएगा ऐसा ही बहुत ही जादा मेरे दूसरे लोटस के सांथ भी हो रहा है कि वह बहुत अच्छे से देखिए इस तरह से बढ़ रहे हैं पर मैं नहीं नहीं लगा पार हूँ जिसके कारण वह बढ़ने के सांथ बहुत जल्दी खत्म हो जा इसलिए मैं ध्यान भी नहीं दे पा रहे हूं और यहां पर आप जो देख रहे हैं यह हाट बलड लोटस है और इसे अभी रिपॉर्ट किया था मैंने और इसमें बहुत बढ़िया क्रोथ है अगर मैं सही टाइम पर इन्हें या इन्हें रिपॉर्ट कर देती तो वह भी आ लेकिन बिल्कुल भी समय नहीं मिल पार है जिसके कारण सारे लोटस मेरे ऐसे हो रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि यह वाटर लिली का टब है और बिल्कुल ध्यान ना देने के कारण इनमें भी मॉस्कीटो होने लगे हैं तो इनके लिए भी मुझे कुछ करना हैं तो यह मैंने सेल के लिए रखा था इच जो है वो 70 रुपीज में इच बल्ब मैंने सेल कर रही थी तब इसके लिए रखा हुआ था अभी मेरे बहुत सारे एक्स्ट्रा हैं तो अगर आपको चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम में कॉन्टेक्ट करके खरीच सकते हैं डिलीवरी भी बहुत ही कम है और आप दूसरे प्लाइन भी वहां से ले सकते हैं तो यही है लोटस का जो मीन हाल है मेरे जिसके कारण में इन पर वीडियो नहीं बनाना चाहती थी लेकिन आप लोग लगातर लगातर कमेंट कर रहते तो मैं सोची कि इतना बोलने के अगर पौधों पर दियान नहीं दे पाते तो आपके जो पौधे हैं उनका हालत बिलकुल खराब हो जाता है और यहां पर देख सकते हैं एक तो एक डिर साल से मेरे पौधों पर बहुत जादा स्नेल का अटैक हो रखा है और अभी अभी तो माहों होता है उनका बहुत प्लांट्स की हालत और खराब हो गए टॉप्स को मैंने जब खाली किया उसके बाद उसे फिल भी नहीं किया जिसके करना अब मैं उगा नहीं पा रही हूं तो जल्दी से इसे फिल करूँगी और दुबारा लगाउंगी यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर भी कुछ है और सबसे बाद मेरे कुछ water plants भी खत्म होने लगे थे तो मैंने अलग अलग टप्स में अभी water lily lotus सब कुछ mix कर दिया है जो कि एक bad idea था लेकिन मेरे पास अभी कोई और दूसरा रास्ता नहीं था कुछ महीने तक इन्हें mix करके ही रखना पड़ा क्योंकि अगर मैं mix नहीं कर दी तो हमारे हैं इतना कम पानी था कि मैं कुछ species को खो देती जैसा कि मैंने खो दिया है भी है तो ऐसा मुझे करना पड़ा अभी सब को separate करके दुबारा लगाना होगा और आप देख सकते हैं कि उतने सारे plants को separate करके दुबारा लगाने में महीनों का वक्त लग जाता है और इतना समय नहीं होने के कारण ही यह देखिए बहुत सारे lotus इस तरह से हो होके खतम हो जा रहे हैं तो यह sad news थी इसी कारण मैं यह वीडियो नहीं बना रही थी क्योंकि यह सब मैं आपको नहीं दिखाना चाती थी मैं आपको अच्छे से healthy plants दिखाना चाती थी जिन में bloom आए जो बड़ी आप बढ़े लेकिन फिल हाल ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि बहुत जादा busy होने के कारण और कुछ फैमिली में दिक्कते होने के कारण मैं वीडियो नहीं बना पानी आप देख भी रहे होंगे कि मेरे व बीच में वीडियो बनाया भी है यह देखे और खुरन लिली में flower भी आ água रहे हैं इस मौसम में flower बहुत ही अजीब के लिकिए बहुत सारे पॉधियो आए हैं जो अच्छे से बागव हैं बहुत सारी बेश्चे से नहीं भी बर रहते हैं तो मैं आपको नेक्ष वीडियो मिलती हो इन्फॉरमेश्ट दियू जानकारी के साथ अभी मेरे पास कुछ खास नहीं है इसलिए मैं वीडियो जादा बना नहीं पा रही हूँ I hope क्योंकि आपने बहुत जादा बूला मैंने ये वीडियो बनाया तो I hope आपको ये अच्छा लगा हूँ मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स टाइम बाई